हेलो दोस्तों स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और आज हमारे पास है फायर बोल्ट का ब्रिलिया स्मार्ट वॉचुछ इस तरह की पैकिंग में आता है सामने धोनी और कायरा एडवानी एड़ुटीजमेंट करते हुए और यह फायर बोल्ट का पैकेचिंग हमें में देखने को मिलता है काफी सिक्योरली पैक्ट है कर लेते हैं से ओपन और यह सामनी हमारा दिखके आता है स्मार्ट वॉच का बॉक्स दोस्तों कुछ इस तरह से दिखता है यह पैकिंग सामनी लिखा है 2.02 इंच का बिगर एमोलेट डिस्प्लेस में देखने को बलता है ब्लीटुट टेक्नोलोजी आईपी 67 वाटर इस्टन्स और ब्रीडिया के यहां पर कई सरे अच्छे चाव फीचर्स है जो महिंदर में भी जो में फीचर्स है उसको यहां पर प्रमोट किया गया है 240 x 296 पिक्सल का रिजोलुशन इसमें देखने को बिलता है आईपी 67 वाटर इस्टन्स है और इस तरह भी कुछ एडिशनल फीचर्स AI वोईज असिस्टेंट इसमें देखने को बिलता है हार्ट्रेट इसके अंदर है मेन फीचर्स जो है इसका इसका इस्क्रीन और इसका रिजोलुशन है वो काफी इंप्रेटन्ट है तो आपन कर लेते हैं लेकित तरह से इसे रखा गया है काफी अच्छी तरह प्रेजन्ट किया गया है और यह मुने आश ग्रेज जो वेल्ट है उस उस पर किया है देख लेते हैं इसके अंदर हमें और क्या-क्या मिलता है तो इसमें कई सारे booklets है यहां पर एक पहला जो smart windows की information देते हुए यहां पर warning do not use fast charger adapter जो है वो यूज नहीं करना है और at least 60 minutes तक आपको इसको charge करना है और यहां पर कुछ Spotify का subscription आपको देखने को मिल रहा है यहां कुछ free movie टेकर तो फिलाल रख देते हैं इन सबको बाजू में और यहां पर हमें और एक जो user guide है जो थोड़ा important document है इन सब में और यहां पर हमें एक charger देखने को मिलता है जो कि एक magnetic Pogo pin connector का charger है और काफी strong magnet है आप देख सकते हैं काफी easily यहां पर connect हो रहा है तो देख लेते हैं हमारी smart watch काफी अच्छा look and feel आ रहा है इसे जब हाथ लगाते हैं निकाल लेते हैं इसके screen को और backside में भी यहां पर एक wrapper है हटा लेते हैं इसे और built इसकी काफी अच्छे beautiful है और मैंने इसे ash gray color belt के साथ लिया है तो इसमें जो dial का color है यह silver आता है और यहां पर हमें देखने के मिलता है crown और एक power on off button और इस तरफ यहां पर speaker का arrangement आप देख सकते हैं काफी decent लग रहा है यह speaker का arrangement भी और काफी premium quality यहां पर दिखके आ रही है और back side में यहां पर sensors है power pin connector और बागी कुछ information यहां पर भी fire अनिस इसे replace किया जा सकता है चलिए start करके देख लेते हैं और start होते सामने fire world का logo और यह directly screen launch हो गए है generally smart watches में setup का process आता है वह यहां पर नहीं है तो काफी अच्छा लगा यह देखके हलाकि time यहां पर अभी यह set नहीं है क्योंकि हमें mobile की साथ sync करना पड़ेगा और यह crown गुमाते ही यहां पर watch faces change हो रहे हैं काफी easy to use feature और यहां पर crown प्रेस करके जो activities है और बाकी के जो menu options है वो सारे नजर आ रहे है और यह crown रोटेट करके आप page up and down भी कर सकते हैं तो चली इनी सारे features को हम detail में देखने वाले हैं आगे फिलाल तो इन्होंने जैसे कहा था कि initially आप इसको 60 minute तक charge कर लिजे तो मैं इसे पहले charging पे लगा देता हूँ और फिर हम देखते हैं इसके सारे details कुछ इस तरह से screen आती है जब यह charge हो रहा होता है तो अभी यह fully charge हो सिंग कर लिया है काफी आसान है आप के साथ सिंग होना कोई भी difficult वाली जीज़ नहीं है इसमें और इसमें आप देख सकते हैं कई सारे faces हैं वह आप सेट कर सकते हो काफी information जो है steps की and other activity वह सारी यहाँ पर नजर आती है तो देख लेते हैं इसके features के बारे में यहाँ पर power button प्रेस करके इससे sleep mode में डाला जा सकता है और यहाँ पर यह जो screen दिख रही है always on display screen दिख रही है और यहाँ पर crown को press करके आपके सारे जो activity और बागी के menu items है वो नजर आते हैं crown को rotate करके आप यहाँ पर faces change कर सकते हो यहाँ से आप जब right swipe करते हो तो यहाँ पर कुछ shortcut menus यहाँ पर नजर आते हैं जैसे कि phone है games है music control यहाँ पर दिखता है और activity menu में भी यहाँ से जाया जा सकता है और यहाँ पर games भी हमें देखने को मिलता है तो यहाँ पर यह कि यह young bird game है 2048 I'm not sure यह game कैसा खेलते हैं लेकिन battleship एक बहुत interesting game है और hamster तो quickly देखते हैं कि यह battleship कैसे खेल सकते हैं इसमें और कैसे दिखता है तो इसका response time दोस्तों काफी अच्छा लग रहा है और मेरे हैं से काफी देर तक यह game का engagement experience है वो अच्छी तरह से दे सकता है with this quality of display और जो response time यहाँ पर हमें देखने को मिलता है वो भी अच्छा है जो क कि किसी भी game के लिए काफी अच्छा होता है और यहाँ पर यह game भी काफी interesting है हाला कि इस game को थोड़ा आपको सीखने में time लगेगा क्योंकि यह screen का response और कब आपको tap करना है यह समझने में थोड़ा time लग जाता है बट काफी interesting game है यह वाली भी उसके आद आप नीचे से उप पर swipe करते हैं तो यहाँ पर आपको messages दिख जाते हैं जो भी message आपने notification के लिए enable किये हैं तो यहाँ पर WhatsApp के messages दिख रहे हैं और काफी अच्छी तरह से readable format में यहाँ पर नजर आ रहे हैं उसी तरह से आप अगर swipe down करते हैं तो यहाँ पर कई सारे shortcut menus हमें नजर आते हैं जैसे क मैं खास करके बात करूंगा इस screen clock feature के बारे में तो यह एक particular feature है जो मुझे बहुत पसंद आया यह एक always on display features यहाँ पर enable कर सकते हो तो यहाँ पर दो format है analog clock और digital clock तो दोनों ही clocks में यहाँ पर 3-3 faces को option available है तो analog में यह 3 options आपको नजर आते हैं तो जैसे अगर मैं यह set कर देता हो तो कुछ इस तरह से यह always on display नजर आता है यह continuously screen को on रखता है और इस तरह से आप time देख सकते हो जिसमें मेरा personal favorite वाला जो screen है वो यह वाला है उसी तरह digital clock में यह सब options आपको नजर आते हैं इसके बाद आप right to left swipe करते हैं तो यहाँ पर हमरे activities का जो graph है वो पुरा नजर आ दिख जाता है और काफी accurate sleep wake up and sleep time यहाँ पर नजर आता है और यहाँ पर आपका heartbeat counter तो कुछ इस तरह से यह काम करता है heartbeat count करने का और काफी आसानी से reading ले ले लेता है उसके बाद यहाँ पर आप जो आपके favorite app है वो यहाँ पर select करके आप लगा सकते हो जो भी shortcut आपको यहाँ shutter button है या फिर games अगर आपको यहाँ पर चाहिए या फिर calculator चाहिए यह भी आप यहाँ पर set कर सकते हो तो दोस्तों करीबन एक हफते से मैं इसे use कर रहा हूँ और यह मुझे इसका experience काफी अच्छा रहा काफी premium look देता है जब यह आपके हाथ में होता है और जो काम कर रहे हैं उससे में भी यह काफी अच्छा और decent सा look यहाँ पर नजर आता है हमने इसे bright sunlight में भी देखा तो यहाँ पर nits जादा होने के बावजूद हमें थोड़ी तकलीफ हो रही थी messages read करने में but nothing that cannot be managed यह थोड़ा सा adjustments करके आप यहाँ पर messages पढ़ सकते हो और दोस्तों यह IP67 rated है त तो hulkyful की बारिश में भी इसे कोई issue नहीं है और दोस्तों कई तरीके से use करने के बाद मैं conclude कर सकता हूं कि firebolt ने यह बहुत ही अच्छा product launch किया है price point को देखते हुए almost like 1700 rupees के अंदर इन्होंने यह product launch किया है जबकि इसके looks जो है वो almost 5000 plus के smart watch की तरह लगते हैं तो definitely दोस्तो this is a very very worth product to buy और इसकी जो finishing है खासकर मुझे वो बहुत पसंद आई इसका जो speaker का arrangement है इसका जो rotating crown है या फिर इसका जो power button है यह बहुत अच्छी तरह से यहाँ पर place किया गया है काफी integrated और solid product यह नजर आता है जैसे हमें apple के watches नजर आते हैं बिलकुल उसी तरह से तो definitely दोस्तो मैं recommend करूंगा इस product को 100% आप purchase कर सकते हो emulet screen आती है तो यह बहुत ही अच्छा आपको एक display का experience देता है तो दोस्तों यह था एक review smart watch ब्रिलिया का अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज इसे like कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ share कर दीजिए और मेरे चैनल को subscribe जरूर कर दीजिए तो आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद